नमस्कार मित्रों, अभी अभी मैं आज तक पर जो हैदराबाद का जो गद्दार OEC उसका एक इंटेर्व्य देख रहा था, पता नहीं ये मीडिया वाले भी ICC में पर ऐसे लोगों को क्यूं मीडिया में बिठाते हैं और देश का महल खराब करने का प्रयातनी क्यूं करते है वो कहता है कि चोरों का जैसा मुर्तियों को मजिद में रखा गया, तो मैं OEC से पुछना चाहता हूं, चोरों का जैसा मुर्तिया नहीं रखी गई बेटा, जो इनलीगल जो बाबर का जो धांचा था उसको तोड़ कर हमारे राम भक्तों ने वहाँ पर राम जी की स्तापना की गए थी, यह था राम भक्तों का दिल, तुमारी फोड़ कर और जो तुमारे बाबर का जो धांचा था ना उसको तोड़ कर, राम लक्षमन सीता हनुवान जी की प्रतिमाएं वहाँ पर इस्तापित की गए थी, जो तुम लोगों ने यानि तुमारे बाबदादारों ने जो तुमारे पूर्वजो ने हमारे राम मंदिर को तोड़ कर, इनलीगल रूप से बाबर का डाचा खड़ा किया रहा था, और तुम आज कहते हो, कि इनलीगल है, तो सुप्रिम कोट के आदेश का पालन करते वे, आज भूमी पुजन कारिकरम किया जा रहा है, राम भक्तो हमने हमारे राम भक्तों ने 500 साल तक ये पल का हमने इंतिजार किया, और तु क्या कहता है, मजीद तोड़ दिये, मजीद तोड़ दिये, अरे वो तो उत्तर प्रदेश की बात है, अगर तेरे में दम है, हाल ही में, सेकरेटिट के अंदर मजीद तोड़ दिये गए, उसके अगर तो क्यों मुवन करके बैटा है, अरे अगर तेरे में दम है, जो अंबर पेट में जो तुम एक घर को जो तुम मजीद मजीद बोलते हो ना, वो बता के देख लो, वो बना के देख लो, अगर तुमारे दम है तो देख लीगे, आजपार के लड़ाई यही देख तो तुमारा मुवन, अंबर पेट का जो तुम एक घर को मजीद बना देते हो, दम है तो वो बना के बताओ, अरे तेलंगाना में कहीं ऐसी मजीदे हैं, जो बन पड़ी भी, कोई नमाज भी वह पर नहीं पड़ता है, अरे ऐसी मजीदों को तुम जीवित करो, कम से कम कलर छुनना पानी करो, उन मजीतों को दम हेटो, वो तु तुम इन अहीं देकता क्यांकि तुम्हारें को तो पालिक्स करना है, मीडिया में रहना है, और मुसल्मानों के उपर राजनीती करनी है, ब tenant करबाए, तो तुम इस तरह की भाड़ नी तो फाल तू राजनीत तुम करो बन करो बेटा